Welcome dear students, सबका स्वागत है Dream High Academy में। नोटिफिकेशन आई है Indian Air Force की तरफ से रिक्रूटमेंट 2021 2021, और उस रिक्रूटमेंट की जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है, यानी ऑफिशियल नोटिफिकेशन उन्होंने निकाली है और उसमें जो पोस्ट्स की तादाद है वो बहुत ज़्यादा है, यानी हज़ार से ऊपर पोस्ट से, थाउजेंड से ऊपर पोस्ट से, अराउंड वन वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। इसकी जो सैलरी है वो 25,500 तक है और इसका ला, लास्ट डेट जो है सेकेंड ऑफ मई 2021। ये ऑल इंडिया लेवल के जॉब से इसमें कौन-कौन से स्टेप्स है वो स्टेप्स हम यहाँ पे आपको कहेंगे। आपको अप्लाई कैसे करना है, ऑफलाइन करना है या ऑनलाइन करना है, उसके रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिलेगी। आपको करना इतना है, Dream High Academy जो हमारा telegram channel है उसको आप ज्वाइन कीजिएगा। ज्वाइन करने के साथ आपको वहाँ पे तमाम तरह की जो नोटिफिकेशन वो हासिल होती है। दूसरा यह है कि हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जो है ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो क्वालिफिकेशन डिटेल्स पहले हम पढ़ेंगे। क्वालिफिकेशंस क्या है कि इसमें टेंथ और ट्वेल्थ इसमें अप्लाई कर सकते हैं। डिप्लोमा जिनके पास होगा, degree from a recognised university और the equivalent from a recognised board for Indian Air Force recruitment 2021। इसकी जो एज लिमिट है वो 18 से लेके 25 होगी, लेकिन रिजर्वेशन की बात यहाँ पे नहीं की गई है। रिजर्वेशन की बात अगर हम करेंगे तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे चला जाना जाना है, तो वहाँ पे आपको पूरी जानकारी होगी। जो सैलरी पैकेज है वो 18,000 से लेके 25,500। आपका जो इसमें सिलेक्शन हो जाएगा वो पहले तो रिटन टेस्ट के बेस पे फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी होगा। अब पोस्ट्स की तादाद आप यहाँ पे देख सकते हो, नंबर ऑफ पोस्ट्स और 1515 posts Indian Air Force recruitment 2021। All India can apply, last date second of May. और इसमें जो है Indian Air Force ने इशू किया है ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन। ये एप्लीकेशन जो है वो और for invited for the post of group C, group C posts के लिए जो नोटिफिकेशन निकली है और इसकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स जो हमने ऑलरेडी आपसे डिस्कस किया हुआ है। तो Indian Air Force के जो पोस्ट्स हैं 1515 इसका लास्ट डेट है सेकेंड ऑफ मई और सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब से ये, और इसकी जो पोस्ट्स यहाँ पे आप देख सकते हो ऑल इंडिया लेवल, तो ऑल इंडिया लेवल के ये पोस्ट से और इसमें ग्रुप सी पोस्ट से इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जा सकते हो W W W dot Indian air force dot nic dot in. Offline आपको अप्लाई करना है जी, ऑफलाइन आपको अप्लाई करना है।
इसका जो बाकी जो प्रोसीजर है वो आप यहाँ पे हम आपको कहेंगे कि steps to apply for offline जी हाँ मोड। आपको अगर ऑफलाइन अप्लाई करना है तो इसके जो स्टेप्स है आपको कौन कौन से वो है लेने पड़ेंगे। जैसे कि पहले आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है Indian air force dot nic dot in पे। उसके बाद कैंडिडेट्स को जो है अप्लाई करना है थ्रू ऑफलाइन, यानी आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म होगी वहाँ पे वो डाउनलोड करना है। Download the application form from the given link in below, जो आपके पास लिंक होगी उस पर आप वो डाउनलोड कीजिए उस फॉर्म को। Submit the required documents of photocopies of the following address, तो इसमें जो एड्रेस भी आपको वहाँ पे दिया होगा तो उस पर आपको ये सेंड करना है। तो ये थी जानकारी जॉब से रिलेटेड Indian Air Force की तरफ से। ये लेटेस्ट नोटिफिकेशन थी, इसकी सेकंड मई को आखिरी जो है डेट, लास्ट डेट है। Thank you students.